नमस्कार, competition community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं पोखराज गिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसे कि सामान्य तौर पर मैं करता हूं कि किसी भी महीने के current affairs को दो हिस्सों में बांट देता हूं। एक से पंद्रह तारीख तक का जो हिस्सा होता है वो पहले होता है और उसके बाद सोलह से लेकर तीस या इकतीस जो भी महीना है उसके हिसाब से सेकेंड वीडियो। तो जो पहला वीडियो है जुलाई मंथ का उसको लेकर मैं आ चुका हूं, जिसमें एक से लेकर पंद्रह जुलाई तक के जितने इंपॉर्टेंट current affairs आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं उन सभी का हम लोग क्या करेंगे, प्रॉपर्ली एनालिसिस कर लेंगे, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो बिना समय को वेस्ट करे क्या करते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले आ गई है खाली स्लाइड, और खाली स्लाइड में आप जानते हैं कि हम क्या पढ़ेंगे, तो हम पढ़ेंगे एक साहित्यकार को। तो देखिए आज के जो साहित्यकार हैं ना, इनका नाम है कोदूराम दलित। तो साहित्यकार का नाम क्या है, कोदूराम दलित। अब जब भी मैं इनका नाम सुनता हूं ना तो मेरे को ऐसा लगता है कि ये एकदम क्या है, एक सियान आदमी है, बूढ़े हैं। आवाज, इनका आवाज बोलता हूं, इनके नाम से ऐसा लगता है, आवाज कहाँ सुनूंगा यार, इनके नाम से ऐसा लगता है कि ये कैसे हैं, बहुत सियान हैं, बूढ़े हैं। अब सियान हैं तो इनके घर में क्या हुआ, शादी, और शादी होने के बाद इनकी आ गई एक बहू। तो कोदूराम दलित जी सियान आदमी, शादी हुई इनके घर में तो आ गई इनकी बहू। अब इनकी बहू पायल पहनती है, तो पायल से छनर छनर की आवाज आती है। पायल से कैसी आवाज आती है, छनर छनर की आवाज आती है। ठीक है, तो कोदूराम दलित जी तो हो गए हमारे साहित्यकार। अब इनकी रचनाएं तो सियान से याद रखना, पहली है सियानी गोठ। क्या है पहली? सियानी गोठ। अगला बहू से ध्यान रखना है, बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। और उसके बाद छनर छनर से है छनर छनर पैरी बाजे। समझ गए? तो बेसिक स्टोरी क्या है, तो कोदूराम दलित एक साहित्यकार, और इनकी रचनाओं के लिए मैंने क्या बताया कि ऐसा लगता है ये सियान आदमी है, इनके घर में एक बहू आई और बहू जो है वो पायल पहनती है जिससे छनर छनर की आवाज आती है। तो सियान से सियानी गोठ है, बहू से बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, और छनर छनर से क्या है, छनर छनर पैरी बाजे। ये इनकी रचनाएं हैं। ठीक है कि नहीं? अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, तो वीडियो के अगले सेक्शन में आते हैं जिसमें हमें प्रश्न क्वेश्चंस के आंसर देखने थे। तो ये जो प्रश्न थे ये बेसिकली पिछले वीडियो के अंत में मैंने दिए थे, अब इनको एक बार देख लेते हैं। प्रथम खेलो इंडिया जनजाति राष्ट्रीय प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ फुटबॉल विमेंस टीम ने किस राज्य को हराकर स्वर्ण पदक या गोल्ड मेडल जो है वो जीता था? आंसर आपको ध्यान है, टाई ब्रेकर में झारखंड को हराया था। अगला, मुख्यमंत्री जी के द्वारा डॉक्टर तुमचो दुआर ये जो है इसका शुभारंभ किस जिले से किया गया था? तो आपको ध्यान होगा, इसका भी सही आंसर मैंने आपको बताया था। इसका शुरुआत जो है या इसकी शुरुआत बेसिकली हुई है कहां से? कोंडागांव डिस्ट्रिक्ट से। फिर अगला क्वेश्चन, जल मितान युवा उद्यमी उद्यमिता कौशल विकास परियोजना के संबंध में क्या क्या सही है? तो इसे जल जीवन मिशन और यूनिसेफ की सहभागिता से प्रारंभ किया गया है, तो ये बात बिल्कुल सही है। अगला क्या है, इस कार्यक्रम में ग्रामीण युवाओं को इक्कीस दिन तक आवासीय परीक्षण दिया जा रहा है, तो ये बात भी बिल्कुल क्या है, सही है। और इसके तहत अंठावन हजार ग्रामीण युवाओं को कौशल विकास प्रशिक्षण देने का लक्ष्य है, ये बात भी क्या है, बिल्कुल सही। तो ये तीनों तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसलिए आपका सही आंसर क्या होगा, डी, उपरोक्त सभी कथन क्या है, सत्य है। अगला फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में मुख्यमंत्री जी के द्वारा मुख्यमंत्री मितान योजना को कितने नगर पालिकाओं में शुरू किया गया? तो चौवालीस सही आंसर है। फाइनली पांचवा क्वेश्चन क्या है, जल जीवन सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस में छत्तीसगढ़ के किस आकांक्षी जिले ने देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है, हासिल किया है? तो सही आंसर क्या है, डी, नारायणपुर। इसने हासिल किया है दूसरा स्थान देश के आकांक्षी जिलों में से। क्लियर है ये बात? तो यहां पर सारे के सारे क्वेश्चंस खत्म हो गए और अब एक से लेकर पंद्रह जुलाई तक के जो इंपॉर्टेंट current affairs है उस पर हम आ जाते हैं। ठीक है भाई, तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक जैसे कि पिछले बार भी हुआ था, उसी तर्ज पर हरेली त्योहार के दिन इसे क्या किया गया, शुरू किया गया इस वर्ष भी। ठीक है कि नहीं है? सबसे पहली बात हरेली, इसके बारे में जान लीजिए। तो हरेली जो है इसे सावन मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है, सावन मास की अमावस्या के दिन। अब सामान्य तौर पे आप समझे तो छत्तीसगढ़ का जो मुख्यतः क्षेत्र है, मैक्सिमम एरिया है, वहां पर कृषि एक फसली होती है। एक फसली मतलब खरीफ। क्यों? क्योंकि वहां पर इरिगेशन की, सिंचाई की ज्यादा सुविधाएं नहीं है। तो डिपेंडेंट सामान्य तौर पे किसान जो है वो रहता है किस पे, मानसून पे सिंचाई के लिए, और इसीलिए खरीफ की फसल होती है सामान्य तौर पर, जिसकी बुआई कब हो जाती है तो लगभग लगभग आप मान कर चलो जून एंड से बुआई का सिलसिला जो है वो छत्तीसगढ़ में चालू हो जाता है और जुलाई के मास तक तो बुआई जो है सब जगह खत्म हो जाती है। तो श्रावण अमावस्या, सावन मास की अमावस्या के दिन होता यह है कि बेसिकली इस समय तक लगभग सभी किसान बुआई कर चुके होते हैं और ये जो बुआई हुई है, या इसको कह दूं मैं कि ये जो सोइंग सीजन हुआ कंप्लीट, इसमें किसान के काम आए थे जो टूल्स या कृषि उपकरण, एग्रीकल्चरल टूल्स या कृषि उपकरण, उन्हीं को धन्यवाद देने का ये पर्व है। ठीक है, तो ये अब ठीक है, धन्यवाद देने का, thanks giving का ये पर्व है। इस दिन क्या किया जाता है, बढ़िया से सुबह उठ के कृषि उपकरण, एग्रीकल्चरल टूल्स को बढ़िया धो पोछ के रखा जाता है, उनकी पूजा की जाती है। भोग के लिए क्या चढ़ता है, तो चढ़ता है बोबरा। ठीक है कि नहीं। बोबरा जो होता है वो क्या होता है, मीठा चीला, इसको गुरहा चीला बोलते हैं। ये गेहूं के आटे और गुड़ को मिलाकर बनाया जाता है। समझ में आया कि नहीं आया? इसको क्या बोलते हैं, बोबरा। ये क्या है, मीठा चीला। दूसरा होता है गुलगुला, और ये जो गुलगुला है मीठा भजिया, ये भी गेहूं आटा का बनता है और इसमें भी क्या किया गया रहता है, तो इसमें भी गुड़ को मिठास के लिए मिटा मिलाया गया होता है। समझ में आया? तो ये दोनों चीजें जो हैं ये भोग के लिए बनेगी, इसी प्रसाद रहता है, दबा खाते हैं हम लोग, बिकट मजा आता है। तो बोबरा या गुलगुला हो जाए और नींबू चटनी हो जाए, फिर देखो आप लोग भारी मजा है। क्लियर है? अब इसके बाद और क्या होता है, तो हरियाली के प्रतीक जो नीम है, इसकी टहनी, ट्विग, इसको हर घर के सामने जाकर यादव जाति के लोग लगाते हैं। और कई बार आपने देखा होगा घर की चौखट पे ना लोहा ठुका होता है, तो यही दिन होता है या इसी दिन ही क्या करते हैं, तो बेसिकली जो लोहार वर्ग के लोग हैं वो घर घर जाकर लोहा जो है वो चौखटों में ठोक देते हैं। इसके अलावा इसी दिन गेड़ी भी चढ़ा जाता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो लोग बढ़िया गेड़ी चढ़ते हैं। और क्या होता है, तो इस समय अंधविश्वास भी बहुत होता है। सब लोग बोलते हैं कि रात को भूत मनाही, टोनी मनाही, फलाना ढेकाना करके, तो अंधविश्वास भी काफ़ी इस समय होता है। तो अंधविश्वास को खैर छोड़िए, हमको उससे कोई मतलब नहीं, हम तो त्योहार की बात कर रहे हैं, पर्व की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये था सावन अमावस्या के दिन मनाया जाने वाला एक त्योहार जिसका नाम क्या है, हरेली। सावन अमावस्या के दिन क्या बस्तर में भी कोई त्योहार मनाया जाता है? हाँ, त्योहार का नाम होता है आमुंस। क्या नाम होता है त्योहार का? आमुंस तिहार। इस दिन क्या किया जाता है, तो ऐसे जड़ी बूटी जिनको पशुओं के इलाज के लिए यूज किया जाता है, एग्जाम्पल के लिए रसना और सतावरी, इनकी पूजा की जाती है। समझ में आया कि नहीं? रसना, सतावरी ये ऐसी जड़ी बूटियां हैं, हर्ब्स हैं, जिनका यूज़ किया जाता है एनिमल्स के ट्रीटमेंट के लिए, इसीलिए उनकी पूजा की जाती है। कौन से तिहार के रूप में? आमुंस तिहार के रूप में, जिसको कब मनाया जाता है? श्रावण मास की अमावस्या को ही मनाया जाता है। एक और त्योहार है जो कि श्रावण मास की अमावस्या के दिन स्टार्ट होता है, आप लोग उसको मेरे को नीचे कमेंट करके बताओ। बहुत फेमस त्योहार है छत्तीसगढ़ का। क्लियर है ये? तो इतना चीज आपको सावन अमावस्या के बारे में ध्यान में रखना है, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज ध्यान रखना, अगर इतने में से ही क्वेश्चन बता दूं तो आप थर्टी वर्ड्स के लिए रेडी कर लेना। क्या? हरेली। थर्टी वर्ड्स के लिए आमुंस त्योहार को रेडी कर लेना है। सीधा सीधा क्या करेगा, मेंस में पूछ देगा। प्री में कैसे पूछेगा? हरेली कब मनाया जाता है, आमुंस त्योहार कब मनाया जाता है, तो आपका आंसर क्या आएगा? तो आपका आंसर आएगा श्रावण मास की अमावस्या के दिन। तो इतना तो स्टैटिक पोर्शन हो गया। अब क्या किया जाए भैया, अब डायनेमिक पोर्शन में आ जाया जाए। तो इसको पहले मैं मिटा देता हूँ, नहीं तो फिर मेरे पास लिखने के लिए कोई जगह नहीं रहेगा। तो अब ध्यान दिया जाए डायनेमिक पोर्शन में। तो हुआ क्या, पिछले ही साल की भांति इस वर्ष भी हाँ छत्तीसगढ़िया ओलंपिक जो है इसका आयोजन कब से हो रहा है? तो सत्रह जुलाई से स्टार्ट होगा। और ये त्योहार कौन सा है? हरेली का त्योहार है, इस दिन से ये चालू हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। इसका शुभारंभ अब सत्रह जुलाई से चालू हो जाएगा, वीडियो तो मैं बाद में बना रहा हूँ, ठीक है कि नहीं, मतलब सत्रह जुलाई से चालू हो चुका है। इसका शुभारंभ कौन किए हैं? तो सी एम सर इसका शुभारंभ किए, ध्यान रखिएगा। दूसरा ध्यान रखना इसके बारे में, इसके शुभांकर भी हैं या मैस्कॉट है, क्या नाम है इसका? बछरू। इसका मैस्कॉट या शुभंकर का नाम क्या है? बछरू नाम है, ठीक है कि नहीं है। अब ध्यान रखिएगा, ये जो खेल है ग्रामीण क्षेत्र में पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग और नगरीय क्षेत्रों में नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग जो है उसको इस खेत को इस खेल को कराने का दायित्व जो है वो क्या किया गया है, सौंपा गया है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? तो ग्रामीण क्षेत्र में पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग की, और नगरीय क्षेत्रों में नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग। अब ये जो खेल हैं ये कितनी श्रेणी में होंगे? दो श्रेणी में, ठीक है कि नहीं है। अब इसके बाद ध्यान रखना, यहाँ सोलह अलग अलग प्रकार के खेल हैं ठीक है। और इसको दो तरीकों में बांट दिया गया है या दो श्रेणियों में, एक है दलीय और दूसरा क्या है, एकल। एकल मतलब ऐसे खेल जिनको सिंगल खेला जा सकता है, दलीय मतलब टीम इवेंट्स। अब इसके नीचे बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं तो बहुत आसानी से आप समझ सकते हो। अब जैसे लंबी कूद है तो लंबी कूद एकल प्रतियोगिता है, पूरा टीम मिलकर कूदाओगे क्या, दस जन मिलके? पॉसिबल नहीं है ना। और वैसे ही क्या है, रस्सा कसी है, तो रस्सा कसी क्या है, टीम वाला है जी, अकेला कैसे खींचोगे? समझ में आया कि नहीं आया? कबड्डी है, टीम इवेंट है। तो ऐसे एग्जाम्पल्स दिए हैं। अब इसको एकदम रटते मत बैठे रहना, कॉमन सेंस से समझ सकते हो। इतना ध्यान रखना, सोलह प्रकार के खेल हैं, दो प्रकार की श्रेणी है, एक है टीम इवेंट्स और दूसरे क्या है, इंडिविजुअल। अब इसके बाद समझिएगा आगे, इनका आयोजन जो है सबसे पहले राजीव युवा मितान क्लब इस लेवल पर होगा। कब से कब तक होगा? तो सत्रह जुलाई जब से चालू हुआ है तब से बाईस जुलाई, मतलब पांच दिन तक होगा। नॉकआउट पद्धति से होगा ये। किस स्तर पर? तो पहला स्तर है राजीव युवा मितान क्लब। अब दूसरा जो स्तर है वो होगा जोन। अब इस जोन में क्या किया जाएगा? तो प्रत्येक जोन में आठ राजीव युवा मितान क्लब होंगे। तो पहले राजीव युवा मितान क्लब, उसके बाद कौन सा स्तर? जोन, राजीव युवा मितान क्लब। अब जोन मतलब यह है आठ राजीव युवा मितान क्लब को मिलाकर। अब इसमें कब से कब तक होगा? तो छब्बीस से इकतीस जुलाई। तो ये जो पहला लेवल था ये है आपका सत्रह से लेके बाईस तारीख तक। कौन सा महीना? जुलाई का महीना। जोन स्तर पर कब से कब तक हो रहा है? तो ये हो रहा है छब्बीस से लेके इकतीस जुलाई। अब जोन के बाद आगे देखिए फिर है क्या, विकास खंड स्तर पर और अर्बन क्लस्टर्स के स्तर पर। तो ब्लॉक या अर्बन क्लस्टर, इस स्तर पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये कब से कब तक होगा? तो सात अगस्त से इक्कीस अगस्त, तो सात से लेके इक्कीस अगस्त तक इस स्तर पर होगा। और फाइनली दो स्तर बच गए आपके, दो नहीं तीन बच गए। एक है क्या, जिला, फिर है संभाग और उसके बाद राज्य। ठीक है, तो इसके बाद कौन सा स्तर आएगा? डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद डिवीजन और उसके बाद लास्ट में स्टेट। तो जिला डिस्ट्रिक्ट के स्तर पर यह होगा पच्चीस अगस्त से लेके चार सितंबर तक। ठीक है, तो पच्चीस से लेके चार सितंबर तक। और इसके बाद संभाग दस से लेके बीस, तो दस से लेके बीस सितंबर तक ये हो जाएगा आपका संभाग। और फाइनली राज्य स्तर पर पच्चीस से लेके सत्ताईस सितंबर तक होगा और सत्ताईस को इसकी समाप्ति समापन हो जाएगा। अब बहुत ज़्यादा इसको रटते मत रहना डेट को, मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा पूछ लेगा तो ये पूछ लेगा कितने स्तर पर, तो एक दो तीन चार पाँच और ये छः।
समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अब किस्मत ही एकदम खराब होगा, डेट को पूछ लेगा गए और क्या। अब इसके बाद ध्यान रखिएगा कि ये जो है आयु वर्ग के अनुरूप होगा, और आयु वर्ग जो है वो कितने होंगे, एज ग्रुप्स तीन। तो एक है अट्ठारह तक, दूसरा आयु वर्ग है अट्ठारह से चालीस, और तीसरा है चालीस से इनफाइनाइट, जितना बड़ा हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? तो तीन वर्ग हैं, मजाक कर रहा हूँ यार, ठीक है। इनफाइनाइट तक कोई व्यक्ति जीता है क्या? नहीं जीता ना। तो जीरो से लेके अट्ठारह एक, अब जीरो वर्ष का बच्चा अब नहीं जाएगा इसको पार्टिसिपेट करने के लिए, तो इसलिए नाम रखा गया है क्या, अट्ठारह वर्ष से कम आयु, ठीक है कि नहीं है। फिर अट्ठारह से चालीस दूसरा, और चालीस से अधिक। अब चालीस से अधिक जितना भी पार्टिसिपेट कर लें, कोई उसमें दिक्कत की समस्या की बात नहीं है। प्रतियोगिता दोनों महिला और पुरुष अलग अलग वर्गों में होगी, और महिला पुरुष दोनों प्रतिभागी जो है इसमें क्या हो सकेंगे, भाग ले सकेंगे, ठीक है कि नहीं है। अब सीधा सीधा प्री के क्वेश्चंस पर आता हूं। तो पहला पूछेगा कि ये कब स्टार्ट हुआ, तो क्वेश्चन नंबर वन एम सी क्यू का बन सकता है, हरिलिक दिन, ठीक है कि नहीं है। अच्छा, अब क्या करेगा पता है आपको, तिथि दे देगा, चालू कब हुआ, और नीचे सावन अमावस्या, भादव अमावस्या, कुंवार अमावस्या, कार्तिक अमावस्या, तब क्या लगा खाओगे, सावन अमावस्या, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन कौन क्षेत्र में कौन कौन करा रहा है। फिर पूछ सकता है कितने प्रकार के खेल हैं। उसके बाद पूछ सकता है आपसे कितने स्तर में हो रहा है ये। तो ये अगला क्वेश्चन, एक सेकंड है, हाँ ठीक है। फिर पूछेगा कितने आयु वर्ग, तो ये अगला क्वेश्चन बन सकता है। फिर किसके द्वारा शुभारंभ और इसका जो शुभांकर, ये मेरा एकदम मन कहता है कि शुभांकर ना पूछ ले, और मेरे को ऐसा लग रहा है कि नहीं, ये आपको क्या करेगा पता है, आपको ना पक्के से देने वाला है तिथि में, और बोलेगा किस तिथि चालू हुआ है करके। मेरे को ऐसा पता नहीं क्यों ऐसा इंट्यूशन आ रहा है। तो ऐसे छह सात प्रकार के एम सी क्यूज जो हैं इस टॉपिक में से बहुत ईजिली बन सकते हैं। मेंस की अगर मैं बात करूँ ना, तो ध्यान रखना ये इतना ज़्यादा चल रहा है अभी कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि आपको सीधा उठाकर मेंस में एक ठो ऐसे दे दे छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के ऊपर, देख लेना बहुत बड़ी प्रोबेबिलिटी है कि ऐसी हो जाए। शायद अभी कुछ वर्ग के लोग मुझसे असहमत होंगे, ऐसा लगेगा अरे कुछ भी बोल रहे हैं यार, नहीं आ सकता, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब आ जाएगा ना तब इस वीडियो को देखना, तब समझ में आएगा मैं क्या कह रहा था। तो मैं जब पहली पहली बार लोगों को बताता हूँ ना, तो कई बार ऐसा मैंने देखा है कि लोग विरोध करने लगते हैं, अरे नहीं होगा ऐसा करके। उसके बाद जब होता है ना तब लोगों को समझ में आता है, तो ध्यान में रख लेना आप लोग।
अच्छा, वैसे ही पिछले वीडियो में भी एक कंट्रोवर्सी हुआ था भाई। अब मैं बंसीधर पांडे जी के बारे में बताया कि उपन्यासकार हैं, तो आधे लोग चिल्ला रहे कहानीकार हैं करके, तो उसमें कोई मेरे एक समस्या नहीं है, थोड़ा सा बस खर्चा है, जाना मार्केट में दो सौ ढाई सौ रुपये में क्या खरीद लेना, तो छत्तीसगढ़ी की बुक खरीद लेना विनय कुमार पाठक जी की, समझ में आया, छत्तीसगढ़ी भाषा, और उसमें सारा दिया हुआ है साहित्यकार, और उसको पढ़ लेना, और उसमें ना मिले तो हिंदी की बुक खरीद लेना, उसमें तो दिया ही हुआ है, और उसके बाद साहित्यकारों में देख लेना, बंसीधर पांडे जी में जाना, और उसके बाद फिर बता देना कि वो साहित्यकार थे कि वो क्या थे, कहानीकार थे। समझ में आया कि नहीं आया? कहानीकार की उपन्यासकार, साहित्यकार नहीं, उपन्यासकार की कहानीकार। मैंने उपन्यासकार बताया, लोग कहानीकार बोल रहे हैं, आप ही लोग कमेंट में आधे लोग, तो ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पर आ जाते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है भाई? तो नेक्स्ट टॉपिक ये है कि सिरपुर में होने वाली है वर्ल्ड बुद्धिस्ट मीटिंग, और इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री जी ने दलाई लामा क्या किया है, आमंत्रण दिया है। ये न्यूज़ घूम फिर के वापस सितंबर में आने वाला है। तो मैं बता देता हूं कि महासमुंद जिले में जो सिरपुर है वहां पर छह से नौ सितंबर तक वर्ल्ड बुद्धिस्ट मीटिंग जो है वह होगी, और उसके लिए दलाई लामा को किया गया है आमंत्रित हमारे मुख्यमंत्री जी के द्वारा। ये न्यूज़ घूम फिर कर वापस आएगा, मैं आपको फिर से बता दे रहा हूं। अब महासमुंद डिस्ट्रिक्ट में सिरपुर है, और आपको पता है कि सिरपुर जो है पर्यटन का बहुत बड़ा केंद्र है, साथ ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल है जो कि किस नदी के तट पर है, तो महानदी के तट पर है। और यहाँ बहुत फेमस लक्ष्मण मंदिर है, जिसको कि किसने, वास्टा देवी ने अपने पति, क्या नाम, हर्षगुप्त के नाम से बनवाना शुरू किया था। समझ में आया कि नहीं आया? हालांकि पूर्ण करने से पहले वास्टा देवी की डेथ हो जाती है और महाशिवगुप्त बालार्जुन जो है उसको पूर्ण करवाते हैं, ठीक है कि नहीं। लक्ष्मण मंदिर के बारे में ना एक क्वेश्चन आता है प्री में, ध्यान रखना, पूछता है लाल ईंटों से बना विष्णु मंदिर। तो लाल ईंटों से बना विष्णु मंदिर कभी पूछ लेना, तो ध्यान रखना किसकी बात हो रही है, लक्ष्मण टेम्पल, लक्ष्मण मंदिर की बात हो रही है सिरपुर वाले। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण अगर कहो तो ये क्या है, तो ये सिर्फ एम सी क्यू आ सकता है, पूछ लेगा कि भैया ये जो वर्ल्ड बुद्धिस्ट मीटिंग है ये कहाँ हुई, तो आपको ध्यान रखना है सिरपुर में। अगला बहुत ज़्यादा डिटेल में कब से कब तक हुई और इसमें कौन आए थे, ठीक है कि नहीं है। ये तीन क्वेश्चन जो है यहाँ से बन सकते हैं। अब नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ पुलिस जो है इनका सड़क सुरक्षा अभियान, अब ये लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं कि सड़क सुरक्षा अभियान चला रहे हैं, जिसके माध्यम से अब पुलिस विभाग ने डिसाइड किया है कि जो शॉर्ट फिल्म्स हैं, लघु फिल्म, इसके जरिए लोगों को क्या किया जाएगा, जागरूक किया जाएगा सड़क सुरक्षा के लिए। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है भाई। तो ये जो पुलिस विभाग है इसने हमारे राज्य के जितने क्रिएटिव रचनाधर्मी लोग हैं, रचनाधर्मी इंग्लिश में बोलते हैं क्रिएटिव, जितने रचनाधर्मी या क्रिएटिव लोग हैं इन लोगों को इनवाइट किया है कि ये लोग क्या करें, शॉर्ट फिल्म्स बनाएं। समझ में आया कि नहीं आया? और इन्हीं शॉर्ट फिल्म्स की प्रविष्टि जो है राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा लघु फिल्म महोत्सव दो हज़ार तेईस के अंतर्गत आमंत्रित की गई हैं। ठीक है कि नहीं है? पाँच जुलाई से इनका ऑनलाइन पंजीयन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू हो चुका है और कब तक चलेगा? छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वो चलने वाला है। अब ये जितनी प्रविष्टि आएगी, जितने शॉर्ट फिल्म्स आएंगे, उन सभी को देखा जाएगा और जो बेस्ट फिल्म होगी उसको अस्सी हज़ार रुपये, जिसकी कहानी सबसे बेस्ट होगी उसे पच्चीस हज़ार, जिसकी सिनेमेटोग्राफी सबसे अच्छी होगी उसको पच्चीस हज़ार, जो सब सबसे अच्छा अभिनेता या अभिनेत्री होगी उसे भी पच्चीस हज़ार रुपये की क्या है राशि दी जाएगी। ठीक है कि नहीं है? तब आपको ध्यान रखना है इसमें से क्या क्वेश्चन। तो क्वेश्चन की अगर बात करूं तो आपको एकदम डायरेक्ट ये पूछे, थोड़ा सा तो मुझे डाउट है कि बहुत ज़्यादा प्री में एकदम डायरेक्टली तो नहीं पूछेगा, बट फिर भी आपको याद रखने के लिए इसको ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा लघु फिल्म महोत्सव दो हज़ार तेईस का संबंध किससे है करके क्वेश्चन दे देगा। अब उसके बाद दो चार ठो स्टेटमेंट दे देगा कि भाई छत्तीसगढ़ पुलिस द्वारा द्वारा सड़क सुरक्षा अभियान से है। ठीक है, फिर अगला दे देगा इसकी इसका पंजीयन पाँच जुलाई से चालू होकर छब्बीस जुलाई तक चला था और इसके अंतर्गत इन इन क्षेत्रों में पुरस्कार दिए जाएंगे। ऐसे तीन चार स्टेटमेंट दे देगा, पूछेगा कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत है करके। ठीक है, अब आ जाते हैं अगले सेक्शन पर या अगले न्यूज़ पर। तो मुख्यमंत्री ने प्रदेश में प्रथम स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श कॉलेज का कांकेर में क्या किया है, वर्चुअल लोकार्पण किया है। अब इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सबसे पहले वर्ष दो हज़ार बीस था जब हमारे राज्य के ऐसे गरीब विद्यार्थी जो कि आर्थिक रूप से सक्षम नहीं थे, इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत वीक थे, इन लोगों को अंग्रेजी माध्यम में बहुत अच्छी शिक्षा मिल सके इसलिए क्या किया गया था, Swami Atmanand English medium school चालू किया गया था। समझ में आया कि नहीं आया? अब हुआ क्या, धीरे धीरे इंग्लिश मीडियम के बाद हिंदी मीडियम स्कूल्स भी खुले। अब डी पी आर सी जी का जो डेटा है ये बता रहा है कि वर्तमान में इंग्लिश मीडियम के स्कूल्स तीन सौ सतहत्तर है छत्तीसगढ़ में और हिंदी मीडियम के तीन सौ पचास है।
तो स्कूल तो खुल गए थे। अब इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े हुए जो बच्चे हैं उनको इंग्लिश मीडियम कॉलेजेस चाहिए थे। तब उसके लिए ये डिसाइड किया गया कि प्रदेश में दस इंग्लिश मीडियम वाले आत्मानंद आदर्श महाविद्यालय जो है वो खोले जाएंगे। और इसी क्रम में पहला जो महाविद्यालय या कॉलेज है उसका शुभारंभ वर्चुअली तेरह जुलाई को कांकेर में किया है। किसके द्वारा? तो किया गया है हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा। I hope आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है कि नहीं। ये पूरा का पूरा इसका क्रक्स था इस न्यूज का, ठीक है। तो दस इंग्लिश मीडियम कॉलेज खोलने हैं स्वामी आत्मानंद वाले, उसमें से पहला तेरह जुलाई को कांकेर में। क्यों खोल रहे हैं? क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इंग्लिश मीडियम स्कूल्स खोल चुके हैं, तो इंग्लिश मीडियम स्कूल से जो बच्चे निकलेंगे उनको इंग्लिश मीडियम कॉलेज चाहिए, तो उन्हीं के लिए खोल रहे हैं। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है भाई। अब अगर बात करूं क्वेश्चन की, तो मेंस में तो सीधा सीधा थर्टी वर्ड्स के लिए आप रेडी कर लो भैया। Swami Atmanand English medium schools जो हैं इसके बारे में पूछेगा तो बताइएगा कि इसकी शुरुआत दो हज़ार बीस में हुई थी, इसका उद्देश्य ऑब्जेक्टिव क्या था, और वर्तमान में कितने स्कूल्स संचालित हैं, ठीक है कि नहीं है। अगर आप बात करेंगे प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आपको सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि पहला कॉलेज इंग्लिश मीडियम वाला वो कहाँ उसका लोकार्पण हुआ है, एक क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन पूछेगा किसने लोकार्पण किया है। तीसरा आपको पूछेगा कि कुल कितना खुलने वाला है। तो तीन प्रकार के एम सी क्यू बन सकते हैं और एक मेंस का क्वेश्चन इसमें से बन सकता है, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट न्यूज को देखिए। छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल हैं श्री हरिचंदन जी, इनकी आत्मकथा है और आत्मकथा का नाम क्या है? Battle not yet over. इसका दिल्ली में विमोचन हुआ। समझ में आया कि नहीं आया? अब विमोचन में कौन किए हैं विमोचन, तो ध्यान रखना राष्ट्रीय विधि आयोग के अध्यक्ष श्री ऋतुराज अवस्थी और ओडिशा के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश श्री वी गोपाल गौड़े, इन दोनों ने मिलकर किया है। अब ये जो बुक है मूलतः <coughs> उड़िया भाषा में है और हिंदी में इस सॉरी इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन अनुवाद प्रोफेसर भगवान जयसिंह के द्वारा क्या है किया गया है, ठीक है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछ सकता है आपको सीधा सीधा एम सी क्यू के फॉर्म में कि विश्वभूषण हरिचंदन जी जो हैं इनकी आत्मकथा का नाम क्या है, तो आंसर याद रखना बैटल not yet over. बहुत ज़्यादा डिटेल पूछना होगा तो पूछ देगा कि किसने विमोचन किया, but I don't think so वो इतना इंपॉर्टेंट है। सीधा एम सी क्यू के फॉर्म में पूछेगा आपको कि क्या नाम है इनके आत्मकथा का, ठीक है। अब नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ को मिला पृथ्वी अवार्ड्स दो हज़ार तेईस, महिला स्व सहायता समूह और छत्तीसगढ़ वनोपज संघ को मिला ई एस जी के क्षेत्र में सम्मान।
ठीक है भाई। तो हमारे राज्य का जो लघु वनोपज संघ है, state minor forest cooperative federation है, minor forest produce cooperative federation, ठीक है कि नहीं, इसको वैश्विक स्तर पर ई एस जी एनवायरनमेंट, उसके बाद सोशल वेलफेयर, सामाजिक कल्याण और सुशासन, गुड गवर्नेंस के क्षेत्र में अच्छा काम, उत्कृष्ट काम करने के लिए, बेहतरीन काम करने के लिए सरकारी श्रेणी में पृथ्वी अवार्ड्स दो हज़ार तेईस जो है वो मिला है। समझ में आया कि नहीं आया? तो किसको मिला है? लघु वनोपज संघ को, हमारे राज्य के छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ को, ठीक है, वर्ल्ड लेवल पर E S G environment, social welfare और गुड गवर्नेंस के क्षेत्र में अच्छा कार्य करने के लिए, ठीक है। अब पुरस्कार दिया किसने है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कानून और न्याय मंत्री श्री अर्जुन मेघा मेघवाल मेघावाल बोल रहा हूँ, अर्जुन मेघवाल जी, इन्होंने क्या किया है, इस अवार्ड को दिया है। ठीक बात है। अब नेक्स्ट ध्यान रखना, इसी दौरान क्या हुआ कि हमारे प्रदेश में ग्रामीण विकास और आर्थिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जो एन जी ओ और सेल्फ हेल्प ग्रुप वाला कैटेगरी है, वो सरकारी कैटेगरी है, ये क्या है, एन जी ओ और सेल्फ हेल्प ग्रुप वाली जो कैटेगरी है, उसमें कवर्धा डिस्ट्रिक्ट का जुनवानी गांव है, वहां के जय बूढ़ादेव स्व सहायता समूह और बस्तर जिले के आसना गांव के वर्षा स्व सहायता समूह समूह को भी क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। समझ में आया कि नहीं आया? तो दो कैटेगरीज, एक कैटेगरी क्या है सरकारी, जिसमें हमारे लघु वनोपज संघ को, और दूसरी कैटेगरी क्या है तो N G O self help group वाली, उसमें जय बूढ़ादेव स्व सहायता समूह कहाँ, कवर्धा जुनवानी, और वर्षा स्व सहायता समूह बस्तर डिस्ट्रिक्ट का आसना गांव, ठीक है कि नहीं है? तो इनको भी सम्मानित किया गया। अब ये अवार्ड जो है फंक्शन ये ऑर्गेनाइज हुआ था चौदह पंद्रह जुलाई को, कहाँ पर, न्यू दिल्ली में ई एस जी ग्लोबल कॉन्फ्रेंस में। और ये जो पृथ्वी अवार्ड्स हैं उसे दिया किसने है, ई एस जी रिसर्च फाउंडेशन, इसने इस अवार्ड को दिया है। अब महत्व की बात करिए तो ये एम सी क्यू के फॉर्म में काफ़ी काम में आ सकता है आप लोगों को। आपको पूछ देगा कि ये जो ई एस जी वाला अवार्ड है सरकारी कैटेगरी में किसको मिला है, तो ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। अगला क्वेश्चन आपको पूछ देगा कि N G O self help group ये वाली कैटेगरी में किसको मिला है, तो एक और एक ये दो, दो क्वेश्चन बन सकता है। समझ में आया कि नहीं आया? और आपको ये भी पता होगा कि हमारा जो आ, state minor forest produce cooperative federation है, हमारे राज्य का लघु वनोपज संघ, इसके द्वारा लघु वनोपज जो खरीदी हो रही है कहाँ से, तो बहुत ही रिमोट एरिया से, जंगल जंगली क्षेत्रों से, उसके कारण वहाँ पर उन क्षेत्रों में क्या हो रहे हैं, तो लाइवलीहुड एक्टिविटीज़ जो हैं वो जनरेट हो रही हैं। समझ में आया कि नहीं है? रोजगार मूलक गतिविधियां जो है वहाँ पर क्या हो रही हैं, बढ़ रही हैं। ठीक बात। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, तो डेट आपको ध्यान रखना सात जुलाई। सात जुलाई भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी क्या थे, छत्तीसगढ़ के प्रवास पर थे। अब प्रवास क्या कह लूँ, सुबह आए और दोपहर को चले गए, ठीक है कि नहीं है। और इसके दौरान इन्होंने क्या किया, छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की लागत के दस परियोजनाओं का लोकार्पण, शिलान्यास, शुभारंभ किया। ठीक है कि नहीं है, अच्छी बात है। सब कहाँ पर हुआ है, तो ये सब Raipur में हुआ है। ठीक है कि नहीं है। एक बात आपको बताना चाहूँगा, कुछ लोग यहाँ पर रटने लगे हैं दस परियोजना ये कौन कौन सी थी। अब मेरा ये मानना है कि वर्तमान जो पॉलिटिकल हमारे यहाँ सिचुएशन है उसके हिसाब से इम्पोर्टेंट नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? मुझे नहीं लगता कि ये पूछा जाएगा कौन कौन सी दस परियोजनाएं थी। तो मैं भले आपको प्रोवाइड करा दूंगा, और हम लोग का जो current affairs का मैगजीन आता है कोको का, उसमें दिख ही जाएगा कौन कौन सा था करके, बट स्टिल मत रटना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा मुझे। अब फाइनली हम लोग अपने विविध वाले सेक्शन पर आ जाते हैं। क्या है भाई, तो मितानिन लोगों का जो मानदेय है वो बाईस सौ रुपये वृद्धि हो गई है उसमें, और ये वृद्धि जो है स्वीकृत की गई है एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। ठीक है कि नहीं है। डॉक्टर प्रेम साय सिंह टेकाम जो कि क्या थे, छत्तीसगढ़ के स्कूल शिक्षा मंत्री, इन्होंने क्या किया था, इस्तीफा दे दिया, और इनकी जगह मोहन मरकाम जी, इनको मंत्री पद की शपथ दिलाई गई। और मोहन मरकाम जी आदिम जाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और जो माइनॉरिटीज हैं उनका विकास मंत्रालय इनको मिला है। समझ में आया कि नहीं आया? विसाख लिख दिया हूं मैं, विकास मंत्रालय। ठीक है, आदिम जाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और इसके अलावा माइनॉरिटीज विकास, ये जो विभाग है इनको मिला है। माइनॉरिटीज मतलब क्या हो गया भाई, अल्पसंख्यक विकास। ठीक है कि नहीं है। ये सारा का सारा इनको क्या मिला, डिपार्टमेंट मिला है किसको? मोहन मरकाम जी को। पूरा विभाग का नाम क्या है? आदिम जाति विकास, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति विकास, पिछड़ा वर्ग विकास, अल्पसंख्यक विकास, इसलिए विकास को लास्ट में लिख दिया हूँ। समझ में आया कि नहीं आया? तो मोहन मरकाम जी मंत्री बन गए। अब मोहन मरकाम जी तो पी सी सी के अध्यक्ष थे, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के, तो इसको बना दिया गया किसे? तो दीपक बैज जी को। अब दीपक बैज जी वर्तमान में बस्तर लोकसभा से सदस्य हैं। समझ में आया कि नहीं आया? बस्तर लोकसभा से सदस्य हैं कौन? दीपक बैज जी, जो कि अब पी सी सी के अध्यक्ष हैं। तो प्रेम साय सिंह टेकाम जिन्होंने क्या किया था, इस्तीफा दिया था पद से, उनको राज्य योजना आयोग का क्या बना दिया गया है? अध्यक्ष, और इनको कैबिनेट मंत्री के पद पर, या कैबिनेट मंत्री का दर्जा, पद पर तो नहीं, कैबिनेट मंत्री का दर्जा जो है इनको क्या मिल गया है? वापस मिल गया है। ठीक है, नेक्स्ट ध्यान रखिएगा, स्वास्थ्य एवं वाणिज्यिक कर मंत्री टी एस सिंहदेव ने Raipur के नवीन विश्राम भवन जो है वहां पर एक मासिक पत्रिका के पहले अंक का विमोचन किया। नाम था क्या? खबरवाद। ठीक है, अगला ध्यान रखना, Raipur में एक सबसे बड़ा थोक बाजार जो है वो क्या होगा? नवा Raipur में। नवा Raipur में सबसे बड़ा थोक बाजार, होलसेल मार्केट स्टैब्लिश होगा। चार सौ अड़तीस पॉइंट चार सात हेक्टेयर जो है इस भूमि पर निर्माण होगा। कहां पर? सेक्टर सत्ताईस में। ठीक है, नेक्स्ट ध्यान रखना, भारत सरकार द्वारा नियमित टीकाकरण कार्यक्रम के अंतर्गत गर्भवती महिला और बच्चों के टीकाकरण के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है जिसका नाम क्या है? यूविन। तो ये जितने विविध वाले हैं सीधा एम सी क्यू के फॉर्म में डायरेक्टली आपको देखने को मिल सकते हैं। और दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है हमारे राज्य का पहला, यहाँ पर क्या खुलने वाला है? वायरोलॉजी लैब। ठीक है कि नहीं है? तो यहाँ पर इस एक से लेकर पंद्रह जुलाई तक के जो इंपॉर्टेंट current affairs थे उसको हमने देख लिया। अब हम लोग क्या करते हैं तो सीधा आ जाते हैं क्वेश्चंस पर। इस वीडियो को एंड करेंगे इन क्वेश्चंस के साथ। तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के संबंध में असत्य क्या है, असत्य बताना है आपको। ठीक है, अगला क्या है, मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश के प्रथम स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय का लोकार्पण कहाँ किया है? ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। थर्ड है, छत्तीसगढ़ में पृथ्वी अवार्ड दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने। फोर्थ है, बैटल not yet over किसकी आत्मकथा है? ठीक है, चलिए तो यहाँ पर ये जो वीडियो है वह अपने अंत पर आ चुका है। अगला जो वीडियो रहेगा उसमें जुलाई महीने की सोलह तारीख से लेकर इकतीस तारीख तक के current affairs को लेकर मैं आप सभी से मिलूंगा। आप सभी से निवेदन है कि जितने भी क्वेश्चंस मैंने दिए हैं उन सभी के आंसर्स आप लोग क्या करिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बताइए। चलिए तो मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में, तब तक ले thank you and take care.